वेलकम टू टेक्निकल डिम्स आज मैं ऐसे दो तरीके बताऊंगा जिससे आप अपने लैपटॉप या PC के की CV, File and Folder को हाइट कर सकते हैं तो दोस्तों जो पहला method है उसके लिए आपको क्या करना है उसके लिए आपको सबसे पहले मैं कोई folder लेकर दिखा देता हूँ तो मैं इसका नाम रख देता हूँ hide इसमें मैं एक PDF भी डाल देता हूँ अब जो पहला तरीका उसमें क्या करना है आपको अपने माूस से right click करना है आपको यहाँ पर show more option पर click करना है इसके बद properties पर जाने के बाद यहाँ पर आपको hidden का एक option दिखेंगे तो आपको क्या करना है इसमें click करने के बाद apply फिर ok यह hide हो गया अब मैं बताऊंगा कि आप इसको अन हाइट कैसे कर सका तो इसके लिए आपको this PC में जाना है यहाँ जाने के बाद आपको यहाँ पर एक three dot दिखेगा आपको यहाँ पर click करने के बाद आपको यहाँ पर options पर जाना है options के बाद जाने के बाद आपको यहां पे views पे क्लिक करने के बाद आपको यहां एक option देखेगा so hidden files folder and drives तो आपको यहां पे क्लिक करने के बाद apply then okay जैसे मैं बापस desktop पे जाता हूँ तो आप देखोगे कि यह file आग है बापस अब यह आपको थोड़ा हलका hidden दिखेगा तो इसके लिए क्या करना आपको फिर से बापस same procedure करना है right click करना है mouse से so more options then आपको properties पे जानी है properties के जाने के बाद आपको यहां पे hidden को दुबादर से uncheck करना है then apply and then okay and then okay अब देख सकतो यह बापस आ गया अब जो second matter है जिससे आप अपने file को height कर सकते है उसके लिए क्या करना है आपको command when करना है यहां करने के बाद पहले मैं इसको यहां से option से हटा देता हूँ अब यहां पर आपको right click करना है right click करने के बाद आपको यहां पर दीख एक option copy the path यहां पर सबसे पहले आपको type करना cd then space जो अपने copy के वो अब यहां पर आपको desktop तक जाना है बस इंटर करना है अब यहां पर आपको directly search type करना है dir जैसे आप type करोगे आपको दीखेगा यहां पर height folder का नाम तो आपको क्या करना है सेम जो हमने उपर लिखा था अब इसमें आपको type करना है rib plus h आपको यहां ध्यान देना है कि अगर आपको इस folder को height करना है तो यहां पर आपको plus h लिखना है अगर इसको unhide करना है तो यहां पर आपको minus h लिखना है तो मुझे height करना है तो मैं यहां पर plus h लिखूंगा इसके दो bracket लेने है, इसके अंदर आपको file का नाम लिखना है hide और enter जैसे आप enter करोगे, आप देख सकते हैं से hide हो गया अब मैं आपको same इसको unhide करके दिखाता हूँ बिल्कुल same आपको करना है बापस से आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर same code लिखना है यह देख सकते हो, यहाँ पर folder आ चुका है अगर इस procedure में आपका अगर hide नहीं होता है तो आप यहाँ पर this PC में जाओगे और यहाँ पर three dot पर click करोगे, then options then यहाँ पर views में जैसी जाओगे, तो यह हो सकता है कि यहाँ पर click show hidden files, तो आपको यहाँ से अंचेक करके यहाँ पर do not show hidden files पर click करने दोस्तो फ्लीज इस वीडियो को like, share and subscribe ज़रू कर दे, thank you